सुप्रभात दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे कार्य के संबंध में जिसको हम अपने आपाधापी भरे जीवन में या यूं कहें कि फास्ट लाइफ के चक्कर में प्राय प्राय रोज करना भूल चुके हैं और इस कार्य को हम आजकल नहाते समय भी अच्छे से नहीं करते हैं। लेकिन बचपन में हमसे हमारे बुजुर्ग, हमारे दादा दादी, हमारे माता पिता या हमारे बड़े भाई बहन इस कार्य को हमसे बाहर से आते समय सबसे पहले कराते थे, शौच से आने के बाद में कराते थे, भोजन करने के पहले और भोजन करने के बाद में कराते थे। और इस कार्य का इतना विशेष महत्व था कि वे इस कार्य को प्रायोरिटी से हमसे कराते थे और अगर हमारे द्वारा नहीं किया जाता था तो हमारे को डांट पड़ती थी और पहले हमसे इस कार्य को कराया जाता था। अब इस छोटे से कार्य के बारे में आप हमें दकियानूसी कहें या छोटी विचारधारा का कहें, लेकिन आयुर्वेद शास्त्र में इस कार्य का बहुत विशेष महत्व है। तो दोस्तों, क्या आपको पता है कि मैं किस कार्य की बात कर रहा हूँ? जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ पैरों को धोने की। दोस्तों, ये वीडियो ऐसे कितने लोग देख रहे हैं जो नियमित रात में सोने से पहले, भोजन करने के पहले और बाद में, और शौच से आने के बाद या फिर मंदिर में प्रवेश करने के पहले नियमित अपने पैरों को धोते हैं। और अगर आप उन लोगों में से हैं कि नियमित आप इस कार्य को कर रहे हैं तो आप ये मान के चलिए कि आप जाने अनजाने बहुत सारे रोगों का और ग्रहों के दोषों का स्वयं ही समाधान कर रहे हैं। इससे आपके शरीर के कई दोष समाप्त होते हैं और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भी आपको इस कार्य को करने से बहुत फ़ायदा मिलता है। देखिए, पैरों को धोना केवल धूल मिट्टी निकालने तक ही सीमित नहीं है, इससे हमारे शरीर का तापमान नियंत्रित रहता है। और अगर इस छोटी सी आदत को हाथ धोने, मुंह धोने, आंखों को धोने के साथ किया जाता है तो आपके कई सारे मानसिक दोष, आंखों के दोष, सिर के दोष, मतलब शिरो रोग, मानसिक रोग, आंखों के रोग और अनिद्रा से संबंधित रोग अपने आप ही स्वतः दूर हो जाते हैं। आपकी थकान दूर होती है और आप अपने आप को एक नई ऊर्जा से भरा हुआ पाते हैं। इसके साथ ही पैर धोने से आपकी नेगेटिविटी कम होती है और आप में पॉजिटिविटी बढ़ती है। साथ ही कई अकारण की परेशानियां आपकी दूर हो जाती है और मन बहुत शांत रहने लगता है। इसके साथ ही आयुर्वेद में पैरों को धोने का बहुत विशेष महत्व बताया गया है। आयुर्वेद की सुश्रुत संहिता में लिखा है, पद प्रक्षालनम पादमल रोग श्रमापहम चक्षु प्रसादनम वृश्यम रक्षोघ्न प्रीतिवर्धनम। अर्थात पैरों को धोने से पैरों का मैल, पैरों के रोग और पैरों की थकान दूर होती है, आंखों को बहुत सुख मिलता है और साथ ही बल बढ़ता है, राक्षसों का नाश होता है और साथ ही प्रीति भी होती है। इस कारण सुख और आरोग्य चाहने वाले को भोजन करने के आगे पीछे के अलावा दिन में 1 से 2 बार ठंडे जल से पैरों को धो लेना चाहिए। ऐसा करने से आपके शरीर में स्फूर्ति बनी रहती है, अनिद्रा के रोग आपके दूर होते हैं, आपको बहुत अच्छी नींद आती है और साथ ही जिन लोगों को स्वप्न दोष की परेशानी होती है उसमें बहुत आराम मिलता है।
दोस्तों, ये फ़ायदे तो आयुर्वेद शास्त्र हमें बताता है। इसके अलावा ज्योतिष शास्त्र हमें ये बताता है कि अगर आप अपने पैरों को अच्छी तरह से नहाते समय साफ करते हैं या दिन में 1 से 2 बार ठंडे जल से धोते हैं तो आप अकारण के परिश्रम से बचते हैं। तो केवल इस कार्य को करने से आपके वो काम बहुत आसानी से हो जाया करेंगे और आपको अतिरिक्त परिश्रम नहीं करना पड़ेगा। देखिए, कहने का तात्पर्य यह है कि ज्योतिष शास्त्र और आयुर्वेद शास्त्र दोनों ही इस कार्य को बहुत विशेष महत्व देता है। तो आपको इस कार्य को बहुत अच्छे से और प्राथमिकता से करना चाहिए और अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको ज्योतिष शास्त्र और आयुर्वेद शास्त्र दोनों के ही फायदे मिलेंगे। तो दोस्तों, मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि इस कार्य को आप छोटा नहीं समझें, इसे प्राथमिकता से अपनी दैनिक दिनचर्या में शामिल करें ताकि आप स्वस्थ रहें और अपने ग्रहों को भी शांत करें, ताकि आप अच्छे और सुखी जीवन का आनंद ले सकें। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी आप कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। मैं नाड़ीवैद्य Gajendra Paliwal ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हमेशा आपके लिए आता रहूँगा। और अगर इस जानकारी ने आपके जीवन में कोई वैल्यू ऐड की हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें ताकि ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी से दूसरों का भी फ़ायदा हो सके। Thank you.